हेलो दोस्तों, तो आज मैं लेकर के आया हूँ Upload verb. Upload. इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बतला दूं, जैसे कि यह 101 वीडियो के सीरीज में आप लोग सीख रहे हैं कि वर्ब जो मेन वर्ब होता है उसका हिंदी मीनिंग क्या होता है, और आप लोग सीखते हैं कि उस वर्ब का पांचों फॉर्म क्या होता है, और आप लोग सीखते हैं कि उस वर्ब से कौन-कौन सा वर्ड मीनिंग मिलकर के बना है, और आप लोग सीखते हैं कि उस वर्ब का और उनके पांचों फॉर्मों का और जो भी वर्ड मीनिंग उस वर्ब से मिलकर के बने हैं उनका किस तरीके से सेंटेंस में यूज किया जाता है, और आप लोग सीखते हैं कि किस शब्द का किस तरीके से क्या उच्चारण किया जाता है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की क्लास का। और आज का वर्ब है Upload. Upload upload verb है। इसके आगे मैं टू लिखा हूँ क्योंकि जो वर्ब का मेन फॉर्म होता है, जो वर्ब का बेस फॉर्म होता है, उसके आगे टू लिखा जाता है। तो Upload verb है जिसका हिंदी मीनिंग होता है अपलोड करना, यानी किसी चीज को अपलोड करना, यानी डालना, यानी किसी चीज को डालना या भार डालना, यानी कहीं पे किसी चीज पे भार डालना या भार बढ़ाना, यानी किसी प्लेटफॉर्म पे या किसी सोशल मीडिया पे भार बढ़ाना, यानी गूगल पे या यूट्यूब पे या फेसबुक पे या इंस्टाग्राम पे कोई फ़ोटो डालने को, यानी फ़ोटो से भार बढ़ाने को, या वीडियो डालने को, या रील्स डालने को, या पेज डालने को english में बोला जाता है Upload. Upload यानी किसी सोशल मीडिया पे फोटो या वीडियो या रील्स को डालना, यानी डालना यानी भार बढ़ाना। तो अपलोड का हिंदी मीनिंग होता है अपलोड करना या डालना या भार डालना या भार बढ़ाना, यानी किसी सोशल मीडिया पे किसी फोटो या वीडियो को डालने को english में बोला जाता है अपलोड। यानी Upload verb का इन सभी अर्थों में यूज किया जाता है। किस तरीके से किया जाता है हम लोग इसी वीडियो में सेंटेंस के माध्यम से सीखेंगे। उससे पहले हम लोग सीखते हैं कि Upload verb का पांचों फॉर्म क्या होता है।
तो Upload verb का we one होता है अपलोड, we to होता है अपलोडेड, we three होता है अपलोडेड, we four होता है अपलोडिंग और वी फाइव होता है uploads. Upload, uploaded, uploaded, uploading, uploads. तो ये होता है Upload verb के पांचों फॉर्म। जानकारी के लिए मैं बतला दूं कि Upload verb के we one और भी वी फाइव का यूज नाउन के रूप में किया जाता है। तो जब we one और वी फाइव का यूज नाउन के रूप में किया जाता है तो we one singular noun का काम करता है और वी फाइव प्लूरल नाउन का काम करता है। बहुत सारे वर्ब होते हैं जिसके we one और वी फाइव का यूज नाउन के रूप में किया जाता है और बहुत से वर्ब होते हैं जिनका we one और वी फाइव का यूज नाउन के रूप में नहीं होता है। और जानकारी के लिए मैं आप लोगों को बतला दूं कि दुनिया का कोई भी वर्ब हो जिसके पांच फॉर्म हो तो उसके we one और वी फाइव का यूज प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में किया जाता है, we to का यूज पास्ट इंडेफिनिट टेंस में, वी थ्री का यूज परफेक्ट टेंस में और पैसिव वॉइस वाले सेंटेंस में, और वी फोर का यूज कंटिन्यूअस टेंस में और जीरंड के रूप में किया जाता है। तो आप लोग देख सकते हैं कि हर एक फॉर्म का किसी ना किसी सेंटेंस या टेंस में यूज होता है। इसीलिए जितने भी स्पीकिंग में बोलने जाने वाले वर्ब हैं उनके पांचों फॉर्मों को जानना कंपलसरी हो जाता है। तो इस चैनल पे मैं करीबन 101 वर्ब जिनका डेली यूज किया जाता है उसके ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं। आप लोग इस वीडियो को देखने के बाद आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट से जा कर के उन एक एक वीडियो को देखें और नोट्स बनाना ना भूलें। और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब और साथ में कमेंट करना ना भूलें। तो दोस्तों एक बात मैं बतला दूं कि जो मॉडल्स वर्ब होते हैं, जो कैन है, शुड है, मे है, माइट है, मस्ट है, ये जो बारह मॉडल्स होते हैं तो वह मूड बतलाने का काम करते हैं और वो जो वर्ब होते हैं उनके पांचों फॉर्म नहीं होता है। यानी मॉडल्स वर्ब का केवल एक फॉर्म होता है, उनका पांच फॉर्म नहीं होता है। तो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं साथियों और हम लोग सीखते हैं कि Upload verb से छह वर्ड मीनिंग कौन कौन सा मिल करके बना है और उसका हिंदी मीनिंग क्या होता है।
Upload verb से मिलकर के बनने वाला पहला वर्ड मीनिंग है अपलोडर। अपलोडर, अपलोड में जुड़ा है ई आर तो बना है अपलोडर। अपलोडर सिंगुलर नाउन है, इसका प्लूरल फॉर्म होता है अपलोडर्स, जिसे मैं पी एन लिखा हूँ। एस एन यानी सिंगुलर नाउन, पी एन यानी प्लूरल नाउन। सिंगुलर नाउन शब्द जो होता है यानी वैसा शब्द जो सिंगुलर नाउन हो उसका यूज एक व्यक्ति या एक चीज के लिए किया जाता है, जबकि प्लूरल जो वर्ड होता है उसका एक से अधिक व्यक्ति या वस्तु के लिए यूज किया जाता है। तो अपलोडर और अपलोडर्स इन दोनों शब्दों का हिंदी मीनिंग होता है अपलोड करने वाला या अपलोड करने वाली, यानी वह मेल या वह फीमेल जो अपलोड करता है, यानी किसी सोशल मीडिया पे किसी वीडियो को अपलोड करता है या किसी चीज़ को अपलोड करता है तो उसको english में बोला जाता है अपलोडर। ऐसे मेल और ऐसे फीमेल की संख्या एक हो तो उनके लिए आप यूज करेंगे अपलोडर, और ऐसे मेल या फीमेलों की संख्या एक से अधिक हो तो उनके लिए आप अपलोड अपलोडर्स शब्द का यूज करेंगे। अगला वर्ड मीनिंग है अपलोडेड। अपलोडेड यह Upload verb का भी थ्री है। इस शब्द का यूज एडजेक्टिव के रूप में भी किया जाता है। तो अपलोडेड शब्द का यूज जब एडजेक्टिव के रूप में होता है तो इसका हिंदी मीनिंग होता है अपलोड किया हुआ, यानी कोई ऐसा चीज जो अपलोड किया हुआ होने की अवस्था में हो तो उसको डिफाइन या मॉडिफाई करने के लिए आप अपलोडेड वर्ड का यूज एडजेक्टिव के रूप में करेंगे। अगला शब्द है अपलोडेबल। अपलोडेबल, अपलोडेबल ये एडजेक्टिव है जिसे मैं एडीजे लिखा हूँ। एडीजे यानी एडजेक्टिव, ऐसा शब्द जिसके लास्ट में लगा होता है एबल वर्ड तो वह शब्द एडजेक्टिव होता है, जैसे practicable, thinkable, listenable, doable, uploadable. तो अपलोडेबल एडजेक्टिव है जिसका हिंदी मीनिंग होता है अपलोड करने के लायक, यानी कोई ऐसा चीज जो अपलोड करने योग्य हो तो उसको बोला जाता है अपलोडेबल।
uploadable. अगला वर्ड मीनिंग है अपलोड। यह Upload verb का V1 है। इस शब्द का यूज जब नाउन के रूप में किया जाता है तो यह सिंगुलर नाउन का काम करता है, जिसे मैं एसएन लिखा हूँ। एसएन यानी सिंगुलर नाउन, और इसका प्लूरल फॉर्म होता है अपलोड्स, जिसे मैं पीएन लिखा हूँ। पीएन यानी प्लूरल नाउन। तो अपलोड और अपलोड्स, इन दोनों शब्दों का यूज जब नाउन के रूप में होता है तो इसका हिंदी मीनिंग होता है अपलोड या अपलोड्स। यानी जैसे सोशल मीडिया, किसी सोशल मीडिया पे एक फोटो अपलोड किया हो तो आप उसके लिए यूज करेंगे अपलोड, और एक से अधिक हो तो आप बोलेंगे अपलोड्स। अब दोस्तों, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और हम लोग सीखते हैं कि Upload verb का और उनके पांचों फॉर्मों का और इन सभी वर्डों का एक एक करके किस तरीके से सेंटेंस में यूज किया जाता है। इस चैनल से अगर आप लोगों को कुछ सीखने को मिल रहा है तो प्लीज़ बेल आइकन की घंटी को दबाना न भूलें, यानी चैनल को सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को लाइक करना दोस्तों न भूलें। अब हम लोग सीखेंगे कि इम्परेटिव सेंटेंस में, यानी जो इम्परेटिव सेंटेंस होते हैं उसमें V1 के रूप में आप लोग किस तरीके से Upload verb का यूज करेंगे। तो अगर आप लोगों को इम्परेटिव सेंटेंस नहीं आता है तो कोई बात नहीं, आप लोग इस वीडियो को देखने के बाद मेरे चैनल के प्लेलिस्ट से जा कर के इम्परेटिव सेंटेंस वाले वीडियो को देख सकते हैं और इम्परेटिव सेंटेंस english में बनाना सीख सकते हैं। तो चलिए हम बतलाते हैं कि किस तरीके से इम्परेटिव सेंटेंस का यूज किया जाता है। तो जैसे अगर मुझको आप लोगों से कहना हो या आप लोगों को किसी और से कहना हो और कहना हो अपलोड करें या अपलोड करो, यानी आप लोग किसी को एडवाइस या ऑर्डर देते हैं और कहते हैं अपलोड करें या अपलोड करो, तो आप लोग english में बोलेंगे अपलोड, अपलोड, अपलोड यानी अपलोड करें या अपलोड करो। तो आप लोग देख सकते हैं कि एक दुनिया में मात्र एक शब्द वर्ब ही होता है जो एक सेंटेंस का कार्य करता है, यानी जो वर्ब होता है वह वाक्य का कार्य करता है। इसीलिए अगर english सीखने की शुरुआत करनी चाहिए तो सबसे पहले वर्ब को सीखना चाहिए, क्योंकि अगर हम english बोलना चाहें या किसी को english बोलना अगर हो तो वह सबसे पहले सेंटेंस किस तरीके से बोला जाता है उसको सीखना होगा। तो ये वर्ब जो होते हैं वो सेंटेंस का कार्य करते हैं, इसीलिए उस व्यक्ति को वर्ब से ही एक english सीखने की शुरुआत करनी चाहिए। तो अपलोड का हिंदी मीनिंग हुआ अपलोड करें या अपलोड करो। अगला सेंटेंस है इसी तरीके से मुझको या आप लोगों को किसी को मना करना हो और कहना हो अपलोड मत करो या अपलोड मत करें, तो आप लोग english में बोलेंगे don't upload, don't upload. Don't यानी मत, अपलोड यानी अपलोड करो या करें। तो इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हुआ मत अपलोड करें या मत अपलोड करो, यानी अपलोड मत करो। अगला सेंटेंस है इसी तरीके से मुझको अगर आप लोगों से कहना हो कृपया अपलोड करें या कृपया अपलोड करो, तो मैं english में बोलूँगा please upload, please upload. Please यानी कृपया, अपलोड यानी अपलोड करें या अपलोड करो। तो इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हुआ कृपया अपलोड करें या कृपया अपलोड करो। अगला सेंटेंस है अगर मुझको आप लोगों से रिक्वेस्ट करते हुए कहना हो कृपया अपलोड मत करें या कृपया अपलोड मत करो, तो मैं english में बोलूँगा please don't upload, please don't upload. Please यानी कृपया, डोंट यानी मत, अपलोड यानी अपलोड करें या अपलोड करो। तो इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हुआ कृपया मत अपलोड करें या कृपया मत अपलोड करो, यानी कृपया अपलोड मत करो या अपलोड मत करें। तो अगर आप लोगों को ये प्लीज जो शब्द है इसका किस तरीके से सेंटेंस में यूज होता है और इस शब्द का यूज किस तरीके से वर्ब के रूप में भी किया जाता है, अगर आप लोगों को नहीं आता है तो इसके ऊपर मैं एक ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं। आप लोग इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया गया है, वहां से या फिर मेरे चैनल के प्लेलिस्ट से जा कर के प्लीज वर्ब वाले वीडियो को देख सकते हैं। क्योंकि कोई भी व्यक्ति बोलता है प्लीज इधर आए या प्लीज उधर जाएं या प्लीज ऐसा ना करो, तो कहाँ कहाँ पे प्लीज शब्द का यूज होता है। आप लोगों को english सीखते हैं अगर आप लोग तो इस शब्द के बारे में सीखना जरूरी हो जाता है।
अगला सेंटेंस है, अगर मुझको आप लोगों से कहना हो नौकरी के लिए अपने बायोडेटा को अपलोड करें, तो मैं english में बोलूँगा upload your resume for the job. Upload your resume for the job. Upload यानी अपलोड करें, योर रेज्यूमे यानी अपने बाया बायोडेटा को, फॉर द जॉब यानी जॉब के लिए। तो इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हुआ जॉब के लिए अपने बायोडेटा को अपलोड करें। तो इस सेंटेंस में मैं रेज्यूमे ये एक वर्ब भी होता है, जब इसका यूज रिज्यूम पढ़ा जाता है तो इसका हिंदी मीनिंग अलग होता है, और जब रेज्यूमे पढ़ा जाता है तो इसका हिंदी मीनिंग बायोडाटा होता है। इस शब्द का यूज रिटेन, स्पोकन और इंटरव्यू में जम करके किया जाता है। तो अगर आप लोग इस शब्द के बारे में सीखना चाहते हैं तो रिज्यू रिज्यूमे एक वर्ब भी होता है। इस शब्द के ऊपर मैं एक ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, कब इसको रेज्यूमे और कब इसको रिज्यूमे पढ़ा जाता है उस वीडियो में मैं कवर किया हूँ। तो इस वीडियो को देखने के बाद आप मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से या फिर चैनल के प्लेलिस्ट से जा कर के रिज्यूम वर्ब के बारे में पढ़ सकते हैं। अगला सेंटेंस है, अगर मुझको आप लोगों से कहना हो कृपया अपनी प्रोफाइल तस्वीर अपलोड करें, तो मैं english में बोलूँगा please upload your profile picture. Please upload your profile picture. Please यानी कृपया, अपलोड यानी अपलोड करें, योर प्रोफाइल पिक्चर यानी अपनी प्रोफाइल तस्वीर। तो इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हुआ अपनी प्रोफाइल तस्वीर कृपया अपलोड करें। तो आप लोग देख सकते हैं कि इन सभी सेंटेंस में मैं दोस्तों अपलोड वर्ब के we one का जो फॉर्म होता है उसका यूज किया हूँ। अब हम लोग सीखेंगे दोस्तों कि टेंस में यानी जो टेंस होते हैं उसमें आप लोग किस तरीके से अपलोड वर्ब का जो पांचों फॉर्म होता है यानी जो we one होता है, we to होता है, वी थ्री, वी फोर और वी फाइव होता है, उसका यूज आप लोग किस तरीके से टेंस में करेंगे। तो चलिए हम लोग सीखते हैं कि अपलोड वर्ब का V one, V two, V three और वी फाइव का यूज आप लोग किस तरीके से करेंगे।
तो अगर मुझको आप लोगों से कहना हो वह यूट्यूब पर तस्वीरें अपलोड करती है, यानी कोई फीमेल है जो यूट्यूब पे तस्वीरें अपलोड करती है, तो मैं english में बोलूँगा she uploads photos on YouTube. She uploads photos on YouTube. She uploads यानी वह अपलोड करती है, फोटोज यानी फोटो यानी तस्वीरें, ऑन ऑन यूट्यूब यानी यूट्यूब पर। तो इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हुआ वह यूट्यूब पर तस्वीरें अपलोड करती है। अगला सेंटेंस है, अगर मुझको आप लोगों से कहना हो वे दस्तावेज अपलोड करते हैं, तो मैं english में बोलूँगा they upload documents. They upload documents. They upload यानी वे अपलोड करते हैं, डॉक्यूमेंट्स यानी दस्तावेज। तो इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हुआ वे दस्तावेज अपलोड करते हैं। अगर ये बतलाना हो सेंटेंस में कि वह कहाँ अपलोड करते हैं, तो आप लोग यहाँ पे ऑन प्रीपोजिशन लगाएंगे और उसके बाद जिस सोशल मीडिया पे वो अपलोड करते हैं उसका नाम होगा। जैसे इसी सेंटेंस को अगर कहना होता वे तस वे दस्तावेज फेसबुक पर अपलोड करते हैं, तो इसको इस तरीके से बोला जाता they upload documents on Facebook. They upload documents on Facebook. तो इस तरीके से कोई भी मेल या फीमेल किसी भी सोशल मीडिया पे कोई चीज़ अपलोड करे तो आप लोग english में उसको व्यक्त कर सकते हैं। अगला सेंटेंस है, अगर मुझको आप लोगों से कहना हो कल उसने तस्वीरें अपलोड की, यानी कोई मेल हो या चाहे फीमेल हो, अगर उसके बारे में कहना हो कल उसने तस्वीरें अपलोड की, तो मैं english में बोलूँगा या फिर आप english में बोलेंगे ही या she uploaded photos yesterday. He या she uploaded photos yesterday. अगर आप इस सेंटेंस का यूज मेल के लिए करेंगे, यानी कोई मैरिड पीपल यानी कोई मैरिड मेल हो यानी कोई लड़का हो या नॉन मैरिड कोई लड़का हो, तो उसको बोला जाता है मेल। तो मेल के लिए इस सेंटेंस का यूज होगा, तो आप बोलेंगे ही अपलोडेड फोटोज यस्टरडे। आप फीमेल के लिए अगर यूज करेंगे तो आप बोलेंगे she uploaded photos yesterday. She यानी वह, अपलोडेड यानी अपलोड की, फोटोज यानी तस्वीरें, यस्टरडे यानी कल। तो इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हुआ वह कल फोटो यानी तस्वीरें अपलोड की। तो इस सेंटेंस में मैं यहाँ पे यस्टरडे वर्ड का यूज किया हूँ। तो आप लोगों को बतला दूँ कि यह जो शब्द है इसमें यह जो आर होता है इसका उच्चारण नहीं किया जाता है, इसको पढ़ा जाता है यस्टरडे। यस्टरडे यस्टरडे का हिंदी मीनिंग होता है बीता हुआ कल, यानी जो कल बीत गया होता है उसको बोला जाता है यस्टरडे। यस्टरडे। अगला सेंटेंस है, अगर मुझको आप लोगों से कहना हो उसने अपने बायोडाटा अपलोड किया है, तो मैं english में बोलूँगा ही या she has uploaded her resume. He या she has uploaded her resume. He या शी यानी उसने, हैज अपलोडेड यानी अपलोड किया है, हर रेज्यूमे यानी अपने बायोडाटा को मेल के लिए बोलेंगे तो यहाँ पे हर होगा, फीमेल के लिए बोलेंगे तो यहाँ पे हिज होगा। तो इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हुआ उसने अपने बायोडाटा को अपलोड किया है। तो इस सेंटेंस में मैं रेज्यूमे वर्ड का यूज किया हूँ जो कि रिज्यूम वर्ब से मिलकर के बना है। तो आप लोग देख सकते हैं कि यह दोनों सेंटेंस प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस से लिया गया है, जिसमें मैं बोला था कि प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में दुनिया का कोई भी वर्ब हो उसके we one और वी फाइव का यूज होता है। तो इन दोनों सेंटेंस में we one और वी फाइव का यूज हुआ है। यह सेंटेंस पास्ट इंडेफिनिट टेंस का सेंटेंस है। मैंने बोला था कि पास्ट इंडेफिनिट टेंस में दुनिया का कोई भी वर्ब हो उसके we to का यूज होता है। तो इसमें अपलोड वर्ब का we to का यूज हुआ है, इसमें अपलोड वर्ब का we one का यूज हुआ है, इसमें वी फाइव का यूज हुआ है। और यह सेंटेंस परफेक्ट टेंस यानी प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का सेंटेंस है, जिसमें मैंने बोला था कि दुनिया का कोई भी वर्ब हो उसके भी थ्री का यूज होता है। तो यहाँ पे मैं अपलोड वर्ब का भी थ्री का यूज किया हूँ। अगला सेंटेंस है जो कि प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस से मैं लिया हूँ। अगर मुझको आप लोगों से कहना हो वह यूट्यूब पर एक वीडियो अपलोड कर रहा है, तो मैं english में बोलूँगा he is uploading a video on YouTube. He is uploading a video on YouTube. He is uploading यानी वह अपलोड कर रहा है, अ वीडियो यानी एक वीडियो, ऑन यूट्यूब यानी यूट्यूब पर। तो इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हुआ वह यूट्यूब पर एक वीडियो अपलोड कर रहा है।
तो इस सेंटेंस में मैं Upload verb का भी फोर का यूज किया हूँ। तो अगर आप लोगों को टेंस नहीं आता है, अगर आप लोगों को पैसिव वॉइस नहीं आता है, नरेशन डिग्री एडजेक्टिव प्रीपोजिशन पहचानने नहीं आता है और यूज करने नहीं आता है, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस चैनल पे सभी कंटेंट सीरीज बाय सीरीज करके मिलेगा। और इस चैनल पे मैं ऑलरेडी बहुत सारे वीडियो बना चुका हूँ इनके ऊपर। तो अब हम लोग दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आप लोग अब सीखेंगे, अब, अब आप लोग सीखेंगे all in one. All in one यानी अब आप लोग सीखेंगे कि जो भी वर्ड मीनिंग Upload verb से मिलकर के बने हैं उनका आप लोग किस तरीके से सेंटेंस में यूज करेंगे। तो अगर मुझको आप लोगों से कहना हो आप एक वीडियो अपलोड करने वाले हैं, यानी जैसे क्रिकेटर का काम होता है क्रिकेट खेलना, प्लेयर का काम होता है प्ले करना, यानी किसी गेम को प्ले करना, उसी तरीके से डॉक्टर का काम डॉक्टरी करना होता है, उसी तरीके से जो uploader होते हैं उनका काम किसी वीडियो या फोटो या किसी चीज़ को कहीं अपलोड करने का होता है। तो मुझको अगर आपसे कहना हो कि आप एक वीडियो अपलोड करने वाले हैं, यानी आप जो हैं किसी चीज़ को अपलोड करने का काम को करते हैं, और इस सेंटेंस को आपके लिए कहना हो तो मैं बोलूँगा you are a video uploader, you are a video uploader. You are यानी आप हैं, अ वीडियो यानी एक वीडियो, uploader यानी अपलोड करने वाले। तो इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हुआ आप एक वीडियो अपलोड करने वाले हैं। तो इस सेंटेंस में मैं uploader word का यूज नाउन के रूप में किया हूँ। अगला सेंटेंस है, अगर मुझको आप लोगों से कहना हो वीडियो का अपलोड प्रक्रिया में है, यानी वीडियो का अपलोड प्रक्रिया में है, तो मैं english में बोलूँगा the the upload of the video is in progress. The upload of the video is in progress. The upload यानी अपलोड यानी अपलोड, ऑफ यानी का, द वीडियो यानी वीडियो। तो इसका हिंदी मीनिंग हुआ वीडियो का अपलोड, इज यानी है, इन प्रोग्रेस यानी प्रक्रिया में। तो इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हुआ कि वीडियो का अपलोड प्रक्रिया में है। तो इस सेंटेंस में मैं अपलोड वर्ड का यूज यहाँ पे एडजेक्टिव के रूप में किया हूँ। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं कि एडजेक्टिव के पहले आर्टिकल लगता है, तो यहाँ पे आर्टिकल लगा है, तो ये जो वर्ड है, सॉरी, यह जो वर्ड है यह यहाँ पे नाउन के रूप में अपलोड शब्द का यूज किया गया है, क्योंकि यह नाउन है और नाउन के पहले एडजेक्टिव आता है। तो अगर आप लोगों को नाउन एडजेक्टिव नहीं पहचाने आता है तो उसके ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ। आप लोग मेरे चैनल के प्लेलिस्ट से जा कर के नाउन एडजेक्टिव को पहचानना और उनके सेंटेंस में यूज करना सीख सकते हैं। अगला सेंटेंस है, अगर मुझको आप लोगों से कहना हो अपलोड की गई फाइलें सुरक्षित है, यानी जो भी फाइलें अपलोड की गई हैं वह सुरक्षित हैं, तो मैं english में बोलूँगा the uploaded files are safe. The uploaded files are safe. The uploaded files यानी अपलोड की गई फाइलें, आर यानी है, सेफ यानी सुरक्षित। तो इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हुआ कि अपलोड की गई फाइलें सुरक्षित है। तो इस सेंटेंस में मैं अपलोडेड वर्ड का यूज एडजेक्टिव के रूप में किया हूँ, क्योंकि एडजेक्टिव से पहले नाउन और एडजेक्टिव के बाद आर्टिकल आता है। तो यहाँ पे अपलोडेड वर्ड का यूज एडजेक्टिव के रूप में किया गया है, जो कि Upload verb से मिल करके बना है। अगला सेंटेंस है, अगर मुझको आप लोगों से कहना हो वीडियो अपलोड करने योग्य है, यानी कोई वीडियो है जो किसी सोशल मीडिया पे अपलोड करने के लायक है और उसके लिए मुझे कहना हो वीडियो अपलोड करने योग्य है, तो मैं english में बोलूँगा the video is uploadable. The video is uploadable. The video यानी वीडियो, इज यानी है, अपलोडेबल यानी अपलोड करने के लायक। तो इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हुआ वीडियो अपलोड करने के लायक है। तो अगर आप लोगों को द, ए, एन ये जो तीन आर्टिकल होते हैं इनका सेंटेंस में यूज करने नहीं आता है तो इसके ऊपर मैं एक ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ। आप लोग मेरे चैनल के प्लेलिस्ट से जा कर के आर्टिकल वाले वीडियो को देख करके आर्टिकल का यूज करना सीख सकते हैं। तो अगर दोस्तों, अगर आप लोग वर्बों में जो 70% पूरे वर्ब में कब्जा किए हुए हैं, ये चार वर्ब हैं, ये चार वर्ब ऐसे हैं जिनका वर्बों में 70% यूज किया जाता है। अगर आप लोग इन चार वर्बों को सीख लेते हैं तो यकीन मानिए कि आप लोगों का वर्ब में 70% वर्ब कवर हो जाएगा। ये वर्ब है आपका do verb, be verb, love verb, have verb.
Do verb, be verb, have verb, इन वर्बों का यूज सबसे ज़्यादा होता है। लव वर्ब का यूज कॉमनली किया जाता है। तो अगर आप लोग इन वर्बों के बारे में सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चारों वीडियो का लिंक है, आप लोग वहां से या फिर आप लोग मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जा कर के मोस्ट स्पोकन वर्ब सीरीज से do verb, be verb, love verb और have verb का यूज आप लोग सीख सकते हैं और साथ में ही इन सभी वर्डों का यूज करना भी सीख सकते हैं। तो ये वीडियो से आप लोगों को क्या सीखने को मिला, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में अपना पता और अपने नाम के साथ कमेंट करें कि अगला वीडियो मैं किस वर्ब के ऊपर लेकर के आऊं, ताकि मैं भी जान सकूं कि मेरे जो इस चैनल के सदस्य हैं वो किस स्टेट से और कहां से मेरे वीडियो को देखते हैं। मुझे जान कर के बेहद खुशी होगी। तो मिलता हूं मैं अगले वीडियो में अगले वर्बों के साथ। तब तक के लिए आप सभी को और आप सभी के पूरे परिवार को मेरी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं। नमस्कार, जय हिंद। जाते जाते हुए बोलूं कि मेरे दोस्तों, इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना, लाइक करना और इस वीडियो को शेयर करना न भूलें। जय हिंद।